हेलो दोस्तों, welcome to Trading Vision. बात करते हैं हमने कल क्या डिस्कशन किया था। मार्केट आज गैप अप हुई है तो गैप अप के केस में ही बात कर लेते हैं। हमने गैप अप के लिए क्या डिस्कशन किया था कल? हमने डिस्कशन किया था कि मार्केट अगर कहीं गैप अप 50 टू 70 पॉइंट्स का अगर देती है तो हम एक पुल बैक का वेट करेंगे जो कि इस लाइन के पास आए, और उसके बाद और यहाँ पर हम एक कॉल ट्राई करेंगे। एसएल होंगे हमारे 240 और टारगेट होंगे हमारे 350। तो आप देखें बिल्कुल 350 के नियर जाके मार्केट आई है 345, सिर्फ 5 रुपये का फ़र्क है। तो टारगेट बिल्कुल एग्जैक्ट नहीं होते, 5-10 पॉइंट्स ऊपर नीचे हो सकता है, वो आप सबको एडजस्ट करना चाहिए। ऑलमोस्ट माना जाता है हमेशा। अगर 350 है तो हो सकता है 355 जाके आए, हो सकता है 343 जाके आए, तो ये राउंड फिगर रहता है। आपको अपने कंफर्ट के हिसाब से प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। तो मार्केट ने बिल्कुल सेम प्लान पे काम किया है जैसा हमने ऑब्जर्व किया था, और उसके बाद मार्केट ने काफ़ी गिरावट दी है आज। तो अब इस सिनेरियो में हमारा कल के लिए क्या प्लान बनता है, बात कर लेते हैं। देखो, मार्केट अगर फ्लैट ओपन होती है तो हम एक पुट ट्राई करेंगे। एसएल हम लेंगे 18,310 के आसपास का हम एक एसएल रखेंगे और मार्केट में हम एक पुट ट्राई करेंगे। अगर मार्केट हमें इस दायरे में कहीं भी मिल जाती है तो इसके टारगेट हमारे जो होंगे वो 230 तक के टारगेट हमारे होंगे पुट में। अब, अब फ्लैट खुल के मार्केट चाहे ऊपर जाने लगे चाहे नीचे जाने लगे, हम एक पुट ही ट्राई करेंगे। 230 तक हमारे टारगेट हम रखेंगे। आपकी एंट्री जहां भी बनती है वहां आप ले सकते हैं। ये फ्लैट ओपनिंग की बात है। बात कर लेते हैं अगर मार्केट गैप अप ओपन होती है। देखो, गैप अप अगर ओपन होती है, अगर, अगर 310 के ऊपर मार्केट यहाँ कहीं ओपन होती है, जो एक ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ की हुई है, अगर इस ट्रेंड लाइन के नीचे कहीं मार्केट ओपन होती है तो हम यहाँ भी एक पुट ट्राई करेंगे। एसएल हम रखेंगे 350, 350 हमारा एसएल होगा। यहाँ से हम एक पुट ट्राई करेंगे, उसका भी टारगेट हम 230 तक रख सकते हैं। अगर मार्केट इस ट्रेंड लाइन के ऊपर अगर ओपन हो जाती है, अगर मार्केट 340 के ऊपर ओपन होती है, अगर पॉइंट्स की बात करें तो हम वेट करेंगे 350 को मार्केट ब्रेक करे इस केस में भी हम वेट करेंगे, अगर ट्रेंड लाइन के नीचे ओपन होती है हम ऐसा लगा के एक ट्रेड लेंगे। हो सकता है हमारा इसमें एसएल हो जाए इस ट्रेड में, जो कि इस लाइन से नीचे ओपन होने के लिए हमने डिस्कस करी है। तो अगर ये भी 350 को क्रॉस कर देती है तो हम इसमें भी सीई में अपनी पोजीशन कन्वर्ट कर लेंगे। और अगर लाइन के ऊपर ओपन होती है और इसको भी 350 को क्रॉस कर देती है ये भी, तो भी हम बुलिश रहेंगे, एक कॉल ट्राई करेंगे, जिसके टारगेट हम ले सकते हैं 420। 420 तक हम अपने कॉल के टारगेट रख सकते हैं इन दोनों केस में, लाइन के नीचे ओपन हो या लाइन के ऊपर ओपन हो। अगर 350 ब्रेक होता है तो हम 420 के लिए एक कॉल लेंगे। तो ये है गैप अप सिनेरियो। बात करते हैं गैप डाउन के केस में। गैप डाउन का सिनेरियो बिल्कुल सिंपल है। अगर मार्केट 220 या उसके नीचे ओपन होती है तो हम एक बेरिश पोजीशन ही ट्राई करेंगे, जिसके एसएल हम रख सकते हैं 265। 265 हमारा एसएल रहेगा पीई के लिए, और टारगेट हम रखेंगे 182.85 हमारा टारगेट रहेगा पुट के लिए। तो ये है कल के लिए सिनेरियो। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना। Thank you.